तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपसे डिसकस करने वाला हूँ कि क्या 12th की क्लास कमर्ज से पास करने के बाद क्या B.A. Political Science का जो कोर्से उसे किया जा सकता है के नहीं हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हूँ एजुकेशनल वर्डस्टर चैनल तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपसे डिसकस करने वाला हूँ B.A. Political Science कोर्स के बारे में और दोस्तो अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको जह जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन कौन से कोर्स होते हैं तो मैंने उन वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिसक्रिप्शन में दे दिया है आप इस खतम होने के बाद उन वीडियो को भी जरूर देखिएगा तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं तो आप मेंसे कई स्टूडेंट्स का दोस्तों जे डाउट होता है कि कैन आई डू B.A. Political Science को साफटर 12th कमर्स जैने कि 12th की क्लास कमर्स से पास करने के ब तो B.A. Political Science का eligibility criteria दोस्तों जै कहता है कि आपको जो 12th की क्लास है वो आपको पास करनी पड़ेगी आपको 12th की क्लास कम से कम आपको 50% marks के साथ आपको पास करनी पड़ेगी तो 12th की क्लास को पास करने के बाद आपको इस course में admission मिल जाएगा और अगर मैं आपसे B.A. Political Science course के बारे में आपसे में discuss करूं तो B.A. Political Science 3 साल का undergraduate course है और इसमें कुल 6 semester होते हैं और एक semester की जो लेंट होती है वो दोस्तों 6 मेने तक ही होती है जो कि आज के टाइम में कई सारे ऐसे students हैं जो इस course को करते हैं और अंत में मैं आपको ये भी बता Political Science course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में discuss किया है मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के मादम से काफी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई doubt है तो दोस्तों आप नीचे मुझे comment box में comment करके पूछ सकते हो न अगर आपको जय वीडियो पसंद आईए तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना